तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ काले चने की बहुत ही टेस्टी, स्वादिष्ट, एकदम नए तरीके की, एकदम यूनिक, डिफरेंट ये सब्जी की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है, ये बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है और इसकी ग्रेवी तो ज़बरदस्त बनती है। तो आप एक बार इस सब्जी को बना लेंगे तो बार बार बनाएँगे। इस तरीके से आपने काले चने की सब्जी कभी नहीं बनाई होगी। तो रेसिपी को आप लास्ट तक देखना और पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा और इस तरीके से आप ज़रूर बनाइएगा ये काले चने की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रश्मि, स्वागत है आपका मेरी family kitchen में। तो आज का वीडियो चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिए हैं एक कटोरी फूले हुए चने। तो इनको मैंने क्या किया था, रात में भिगो दिया था, अच्छे से ये फूल गए हैं, बढ़िया से धुल लिया है। अब देखिए यहाँ पर क्या करना है, इनको क्या करना है, पीसना है। तो इसको मैं पहले साइड रखती हूँ, ले लिया है मिक्सी जार। तो उससे पहले क्या करना है, तो मैंने यहाँ पर दो प्याज लिए हैं, उनको रफली कट कर लिया है और ली है मैंने देखिए सात से आठ लाल मिर्च, जो हरी मिर्च होती है ना, लाल हो जाती है, वही ली है, आप हरी भी ले सकते हैं। थोड़ा सा अदरक के टुकड़े लिए, लहसुन लिया है। इन सबको क्या करना है, दरदरा आपको पीसना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर इनको दरदरा पीस लिया है और इनको निकाल लेंगे एक बाउल में और थोड़ा सा ये देखिए पेस्ट है, थोड़ा सा इसमें बना रहने देंगे। तो इससे जो देखिए जो चने पीसेंगे ना, बहुत ही स्वादिष्ट इसकी सब्जी बनेगी। तो अब ये चने हैं ना, अब इसमें पीस लेंगे इसी मिक्सी जार में। तो आपको थोड़ा सा पेस्ट छोड़कर इसको पीसना है। तो ये देखिए चने को मैंने अच्छे से पीस लिया है, थोड़ा रुक रुक के आपको चलाना है, बढ़िया से महीन पीस लेना है। अगर देखिए नहीं पिस रहा है तो हल्का सा आधा चम्मच एक चम्मच आप पानी भी डाल सकते हैं, ज़्यादा गीला नहीं करना है पेस्ट। चलिए मैं इसको निकाल लेती हूँ एक बाउल में। तो मैंने कटोरा लिया है, उसमें इसको मैं निकाल लूँगी। और क्या करना है, अगर आपका पेस्ट थोड़ा सा गीला हो जाता है फ्रेंड्स, तो आप इसमें एक से डेढ़ चम्मच बेसन भी मिला सकते हैं, बाई चांस अगर गीला हो जाता है तो। देखिए यहाँ पेस्ट मैंने निकाल लिया है। अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा नमक, स्वाद अनुसार, ज़्यादा नहीं डालेंगे इसमें, और थोड़ी सी डालेंगे हल्दी कलर के लिए बस। और इसमें कुछ नहीं डालना क्योंकि मिर्च ऑलरेडी इसमें है, क्योंकि जो पेस्ट बचा लिया था ना, इसीलिए मैंने मिर्चें ज़्यादा ली हुई थी। अब क्या करना है, इनको अच्छे से कर लेना है मिक्स बढ़िया से। और देखिए ये बढ़िया से बन चुका है, ना गीला है ना ही टाइट है। अब मैंने लिया है और सब्जी को टेस्टी बनाने के लिए पनीर। तो पनीर के क्यूब कर लिए हैं और इसमें मैं डालूंगी थोड़ी सी लाल मिर्च। थोड़ा हल्का सा जो पनीर है ना, थोड़ा हल्का सा रूखा ना लगे तो आप इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च डाल लीजिए। अब क्या करना है, थोड़ा सा आपको ये देखिए चने का पेस्ट लेना है। देखिए इस तरीके से आपको थोड़ा सा इसमें इस तरीके से गहरा कर लेना है। देखिए चपटा करके हल्का सा गहरा कर लीजिए और उसके बाद आप पनीर का इसमें पीस रख दीजिए इस तरीके से। आप बस इसको बंद कर देना है, मतलब इसको राउंड जैसे बना लेना है, बॉल जैसे बनाकर तैयार कर लेने हैं।
और आप चाहे तो अगर पनीर नहीं डालना चाह रहे तो नहीं भी डाल सकते हैं। अगर आपको पनीर आपके पास नहीं है तो आप क्या करिए, जो सोया बड़ी होती है ना, उसको आप बीच में भर सकते हैं। उसको मतलब फुला लीजिए गर्म पानी में, उसको भर सकते हैं। तो थोड़ा सादा सादा नहीं लगती है, बस ऐसे भी बन जाती। तो मैंने सारे देखिए बना लिए, इस तरीके से आपको बनाने हैं। तो देखिए अब क्या करना है, इनको देखिए यहाँ पर जब बन जाए अब करना है इनको फ्राई। जैसे आपको सब्जी जैसे जल्दी कोई मेहमान आ रहे हैं आपको बनानी है तो इस तरीके से पहले से तैयार करके रख लीजिए और बस उसके बाद आप बना सकते हैं सब्जी। तो यहाँ सारे बन चुके हैं। इधर तेल को भी मैंने गरम कर लिया है, तो सरसों का तेल लिया है मैंने, तो मैंने थोड़ा ज़्यादा डाल दिया है, इसी से मैं सब्जी बनाऊंगी। तो तेल अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद आपको ये देखिए काले चने के जो बॉल बनाए हैं इनको फ्राई करना है। तो एक एक करके आराम से डाल देना है। तो एक ही बार में सारे ये फ्राई हो गए थे। तो इतनी जो सब्जी है चार से पाँच लोगों की आराम से बन जाती है। और बस इनको जैसे ही एक साइड से सिक जाए तो उलट पलट कर देना है, जिससे ये बढ़िया से मतलब फ्राई हो जाए, कोई कच्चा ना रहे। तो सिकने में दो से तीन मिनट लगते हैं, बढ़िया से ये सिक जाते हैं। अगर फ्रेंड्स आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर कर लीजिएगा वीडियो को, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देखिए ये जो बॉल हैं बढ़िया से सिक चुके हैं, तो इनको मैंने निकाल लिया है। जो एक्स्ट्रा तेल है उस उसको निकाल लूँगी। तो बस इतना तेल रखना है, डाल देना है जीरा। जीरा जैसे ही क्रैक हो जाए तो मैं थोड़ी सी इसमें हींग डालूंगी। तो हींग ज़रूर डालें क्योंकि चने की सब्जी है ना, थोड़ा डाइजेशन में अच्छे से डाइजेस्ट हो जाए तो इसलिए हींग ज़रूर डालें। अब ये देखिए जो दरदरा किया हुआ था लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, प्याज, उनको डाल देना है, बढ़िया से मिक्स करना है। अब इनको क्या करना है, भून लेना है। इनको गोल्डन फ्राई होने तक भून लेना है ये सभी चीज़ों को, तो बढ़िया से। तो इस सब्जी को आप ज़रूर बनाएं फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बनती है। अब इधर मैंने मसाला ले लिया है, आधी चम्मच हल्दी मसाला, एक चम्मच धनिया मसाला और थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च, स्वाद अनुसार नमक। मैं इसमें गरम मसाला नहीं डालूंगी और आप चाहे तो डाल भी सकते हैं। तो बढ़िया से मिक्स कर दिया है, थोड़ा सा पानी डाल दिया है, इससे जो मसाले हैं वो जले ना, बढ़िया से इनको मिक्स कर देना है। और मिक्स करने के बाद मैं इसमें डालूंगी एक टमाटर की प्यूरी। तो देखिए जो बड़ा टमाटर था उसको मैंने मिक्सी में पीस लिया है, आप चाहे तो कद्दूकस कर सकते हैं। अब क्या करना है, यहाँ सभी मसालों को बढ़िया से मिक्स करके अच्छे से भूनना है। तीन से चार मिनट लगेंगे, बढ़िया से मसाला भुन जाता है। तो यहाँ मसाला देखिए बढ़िया से भुन चुका है। अब क्या करना है, इसमें डाल देना है ग्रेवी के हिसाब से पानी। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ ग्लास पानी डाला है, क्योंकि जो सब्जी पकती है ना तो बॉल होते हैं तो उसमें पानी ऑब्जर्व होता है और ये सब्जी बनने के बाद भी थिक होती है, तो पानी इसमें अच्छे से डालें और बढ़िया से मिक्स कर देना है। उसके बाद जब उबाल आ जाए उसके बाद ही आपको ये देखिए जो बॉल बने हैं ना, जो chane ke kofta बने हैं ना, उनको डाल देना है। जो पनीर थोड़े से पीसेस बचे थे तो मैंने उसको भी डाल दिया है और बढ़िया से मिक्स कर दिया है फ्रेंड्स। यहाँ पर देखिए ग्रेवी अभी आपको ज़्यादा लग रही है, बिल्कुल नहीं है। इसको आप पकाना है आपको मीडियम टू लो गैस पर पाँच से छः मिनट के लिए। और चलिए मैं सब्जी को पका लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ सब्जी को। तो यहाँ देखिए फाइनल जो सब्जी है ना बन चुकी है। अब मैं इसमें डाल दूँगी कसूरी मेथी। तो देखिए आप इस इस टाइम आप गरम मसाला भी डाल सकते हैं, तो मैं नहीं डाल रही हूँ, मैं थोड़े सिंपल सी बना रही हूँ, लेकिन बनती बड़ी टेस्टी है। देखिए कितने बॉल जो है ना बढ़िया से फूल चुके हैं और ग्रेवी देखिए आपके एकदम से कम रह गई है। तो मैं बना रही हूँ यहाँ पर मीडियम देखिए थिक ग्रेवी। तो देखिए कितनी बढ़िया से बन चुकी है, इसको कर लेना है सर्व। तो देखिए बहुत ही टेस्टी डिलीशियस ये देखिए काले चने की ये सब्जी बनकर तैयार है और बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स। इसको आप ज़रूर बनाएं। इसको आप रोटी, चावल, पराठा किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। जब भी आप ये सब्जी बनाएं तो चावल ज़रूर बनाएं, बहुत ही टेस्टी लगती है चावल के साथ ये सब्जी। तो एक बार जब आप ये सब्जी घर में बनाएंगे काले चने की तो आपको बार बार बनानी पड़ेगी, इतनी टेस्टी लगती है और सबको पसंद आएगी। कभी घर में आ जाए मेहमान आपके पास, कोई सब्जी बनाने के लिए नहीं सूझ रहा है तो आप इस सब्जी को ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए मैं इसको तोड़कर भी दिखाती हूँ कितने सॉफ्ट बनते हैं और अंदर है इसके पनीर। तो बच्चे भी दौड़ दौड़ कर खाएंगे। तो आप भी ये बिल्कुल यूनिक नए तरीके की काले चने की सब्जी ज़रूर बनाएं। अगर मेरे तरीके से ये काले चने की सब्जी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लेना फ्रेंड्स। और रेसिपी वीडियो मेरे चैनल पर आप ज़रूर देखें। फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।